नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
शुक्रवार 26 मई 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास जीकात की 5 तारीख, अयन उत्तरायण, ऋतु ग्रीष्म, मास ज्येष्ठ।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि सप्तमी भद्रा संज्ञक तिथि संपूर्ण दिवारात्रि है। सप्तमी तिथि में विवाह आदि मांगलिक कार्य, वास्तु, गृह आरंभ, गृह प्रवेश, यात्रा, सवारी, नाचना गाना, वस्त्र अलंकार, वाहन आदि विषयक समस्त कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र अश्लेषा तीक्ष्ण व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि 8:50 तक, तदंतर मघा उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है। अश्लेषा व मघा दोनों ही गंडमूल संज्ञक नक्षत्र भी हैं। अश्लेषा नक्षत्र में साहस, कूट कपट के कार्य सिद्ध होते हैं। मघा नक्षत्र में पैतृक कार्य, वृक्ष बीज आदि रोपण और विवाह आदि कार्य करने योग्य हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की। साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग ध्रुव नामक नैसर्गिक शुभ योग शाम 7:03 तक, तदंतर व्याघात नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। व्याघात नामक योग में प्रथम 9 घंटे शुभ कार्यों में त्याज्य है। विशिष्ट योग रवियोग नामक दोष समूह नाशक शक्तिशाली शुभ योग रात्रि 8:50 तक। रवियोग तिथि वार नक्षत्र जन्म कुयोगों की अशुभताओं को नष्ट कर शुभ कार्य आरंभ के लिए मार्ग प्रशस्त करता है। करण गर नामकरण शाम 6:31 तक, तदंतर वाणिजातिक करण है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज संपूर्ण दिवारात्रि गंडमूल है। महापात प्रातः मात्र 6:28 तक।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा कर्क राशि में रात्रि 8:50 तक, तदंतर सिंह राशि में रहेगा। दिशाशूल शुक्रवार को पश्चिम दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज रात्रि 8:50 तक उत्तर दिशा की व इसके बाद पूर्व दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल 10:30 से दोपहर 12 बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्य आरंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योग अनुसार आज आवश्यकता में विवाह का शुभ मुहूर्त है।
श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से पूर्वाह्न 10:42 तक क्रमशः चढ़ लाभ व अमृत, दोपहर 12:24 से दोपहर बाद 2:05 तक शुभ तथा शाम 5:27 से सूर्यास्त तक चर के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं। दोपहर 11:56 से दोपहर 12:50 तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्य आरंभ के लिए अत्युत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे। आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम do, day, dough, म, मी आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। रात्रि 8:50 तक जन्मे जातकों की जन्म राशि कर्क व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि सिंह है। कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा व सिंह राशि के स्वामी सूर्यदेव हैं। इनका जन्म रजत पाद से है, जो शुभ है। सामान्यतया ये जातक नेक कामों की नकल करने वाले, संतों की सेवा करने वाले, साहसी, औषध का व्यापार करने वाले, स्वार्थी, क्रोधी और व्यसन प्रिय अधिक होते हैं। इनका भाग्योदय 30 वर्ष की आयु तक होता है। कर्क राशि वाले जातक खर्चों से परेशान रहेंगे। विलास प्रियता की वस्तुओं पर व्यय अधिक होगा।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।